Ranakpur Mandir Rajasthan के अनमोल विरासत का एक सुंदर उदाहरण। नमस्कार, आज के पॉडकास्ट में हम बात करेंगे Rajasthan के एक ऐसे प्रमुख धार्मिक स्थल के बारे में जिसका नाम है Ranakpur Mandir. ये मंदिर काफ़ी प्रसिद्ध है अपनी सुंदर वास्तु और ऐतिहासिक महत्व के लिए। Ranakpur Mandir की स्थापना पंद्रहवीं शताब्दी में हुई थी और इसकी बनावट में मार्बल का प्रयोग किया गया है। इस मंदिर के वन फोर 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 कॉलम्स हैं और इनमें हर एक कॉलम में कार्विंग अलग अलग की गई है। ये मंदिर के आर्किटेक्चर का एक महान उदाहरण है। इस मंदिर में बहुत से ऐतिहासिक तथ्य हैं जो बहुत ही रोचक हैं। मंदिर की कुछ कथाएँ इतनी अद्भुत हैं कि ये कहना सही होगा कि ये एक साहसिक कथा है। इस मंदिर के अंदर बहुत से छोटे छोटे मंदिर भी हैं, जिनमें से एक बड़े हनुमान जी का मंदिर है। हनुमान जी के इस मंदिर में एक बहुत ही विशेष शिवलिंग भी है जो बहुत ही कम लोगों को पता होता है। इस मंदिर के अलावा यहाँ के पास एक बहुत ही सुंदर झील भी है, जिसे काफ़ी लोगों ने देखा है। इस झील के पास मंदिर के विश्राम स्थल भी हैं, जहाँ आप मंदिर की शांति का अनुभव कर सकते हैं। जब आप इस मंदिर को देखने जाएँगे और इसके आसपास घूमेंगे में की गई बारीकियों और इसकी अनमोल खूबसूरती से बेहद प्रभावित होंगे। चाहे आप एक इतिहास प्रेमी हो या एक धार्मिक तलाशक या फिर सिर्फ़ कला और वास्तुशिल्प की कदर करते हो, Ranakpur Mandir आप पर एक गहरा प्रभाव छोड़ देगा। तो अगली बार जब आप Rajasthan की यात्रा का प्लान बनाएँ तो Ranakpur Mandir को अपने इतिहास में शामिल करना ना भूलें। आपको इससे खुशी होगी। अंत में, Ranakpur Mandir एक बहुत ही सुंदर और अद्भुत स्थल है, जो भारत के अनमोल विरासत में से एक है। इस पॉडकास्ट में हमने इस मंदिर के इतिहास और उसकी कथाओं के बारे में बात की है। धन्यवाद।